हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आई हूँ, साथ ही कुछ ऐसे जुगाड़ भी जो हमारे पास बेकार सामान होते हैं उनका हम कैसे रीयूज़ करके अपने पूरे घर को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, वो भी बिना रुपए खर्च किए। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर से शेयर कर दें। तो चलिए बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ मैंने लिए हैं बच्चों के नोटबुक्स। तो देखिए नया सेक्शन शुरू हो चुका है और पुराने जो नोट्स बुक पड़े हैं वो पूरे भरे हुए नहीं हैं, आधे खाले हैं और आधे भरे हुए हैं। तो सोचा इनका हम कैसे यूज़ करें ताकि ये काम भी आ जाए और हमारे पैसे भी खर्च ना हो, क्योंकि ये जो बुक्स आजकल आने लगे हैं तो इतने ज़्यादा कॉस्टली आ रहे हैं कि इनको ख़रीद पाना ही बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। जो बड़े लोग होते हैं, अमीर लोग होते हैं, उनके लिए तो क्या है कि ये बात छोटी सी है, लेकिन जो मिडल क्लास होते हैं उनको ख़रीदने में समक्ष नहीं होते हैं, तो बहुत ज़्यादा उनके लिए ये वीडियो यूज़फुल होने वाली है। तो करना क्या है कि देखिए इनके जो भी प्लेन पेज है वो आप निकाल लीजिए। निकालने के बाद देखिए आप फेविकोल लगा के और जो भी प्लेन है वो सारे को अच्छे से पेस्ट कर लीजिए और फिर एक नया रजिस्टर आप बना सकते हो और अपने बच्चों को यूज में दे सकते हो। ये तो मेरा पहला देखिए यहाँ पे आइडिया हुआ है। दूसरा देखिए मैं क्या करूँगी कि अगर थोड़े बहुत पे, प्लेन पेज पड़े हैं तो उनको आप निकाल लीजिए और निकालने के बाद आपको क्या करना है कि देखिए इस तरह से इसको फोल्ड करना है। तो डबल फोल्ड आपको करने के बाद अच्छे से इसको प्रेस करना है हाथ से, देखिए इस तरह से करने के बाद हमें ना तो कोई कैंची की ज़रूरत है ना ही कोई चाकू की। आप इस तरह से इसको कट करोगे तो आसानी से देखिए ये कट हो जाएगा। और कटे हुए पार्ट को आपको रख देना है इसके ऊपर और रखने के बाद देखिए इसको हमें फिर से फोल्ड करना है। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से इसको फोल्ड करना है, बिल्कुल भी ऊपर नीचे नहीं रहना चाहिए। रहने के बाद अब देखिए आप इस तरह से इसको और प्रेस कर दीजिए। और अब हमें एक लेना है पुरानी चूड़ी। चूड़ी देखिए ना तो कांच की रहनी चाहिए ना ही कोई प्लास्टिक की। मेटल की जो चूड़ी होती है वो आप ले लीजिए और प्लास से इसको एक कट यहाँ पे लगा लीजिए। लगाने के बाद देखिए हमें इसके ऊपर दो छेद बनाने हैं, तो दो साइड में हमें दो छेद कर लेने हैं। और आप देखिए चूड़ी को इस तरह से जब घुमाओगे तो आसानी से ये छेद हो जाएंगे। और हमें कटी हुई चूड़ी को देखिए दोनों साइड में डाल लेने हैं। तो यहाँ मैंने देखिए डाल लिए हैं और दो अलग पार्ट इसकी चूड़ी के कर लिए हैं। करने के बाद प्लास से हमें चूड़ी को अच्छे से सेट कर लेना है, देखिए इस तरह से मोड़ के, ताकि ये खुले ना और हमारे हाथ पे भी ना लगे। तो देखिए जैसे आप वीडियो में देख रहे हो सेम आपको ऐसे ही करना है।
तो देखिए एक साइड का मैंने सेट कर लिया है, सेम हम दूसरी साइड का भी ऐसे ही मोड़ लेंगे। तो अब ये यूज़ करने के लिए तैयार है। इसका यूज़ आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो देखिए जब भी हमें राशन पानी मंगवाना होता है किचन का सामान, तो हमें कोई डायरी का पेज चाहिए होता है, बुक्स का पेज चाहिए होता है, तो हम क्या करते हैं इधर उधर ढूंढते हैं। बहुत ज़्यादा हमारा टाइम भी वेस्ट होता है और कभी कभार तो ऐसा होता है कि मिलता भी नहीं है, ना तो पेन मिलता है ना ही कोई डायरी इस तरह की। तो आप देखिए ये परमानेंट बना के अपनी किचन में रख लीजिए और जो भी आपको राशन पानी मंगवाना है वो आप इस तरह की डायरी में लिख दीजिए और आप देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से इनका यूज़ कर सकते हो। तो है ना बहुत ही यूज़फुल। आपको ये आइडिया कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप किचन में इसको हैंग करना चाहते हैं तो इस तरह हैंग भी कर सकते हो। बहुत ही बढ़िया तरीका है और देखिए आसानी से पेज निकल जाता है। देखिए कितना आसानी से, तो है ना बहुत ही यूज़फुल। आपको ये आइडिया कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ मैंने खाली सुपारी का पैकेट लिया है। तो देखिए ये जो खाली हो जाता है तो हम क्या करते हैं, इनको फेंक देते हैं। ये जिप लॉक है, इसको हम अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं। एक यहाँ पर मैं आपको तरीका बताती हूँ, ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो करना क्या है कि पहले आप अच्छे से इसको धो लीजिए। धोने के बाद देखिए ये जिप लॉक है, तो आपको क्या करना है कि इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं तो वो आपको आगे पता चल जाएगा। इससे पहले आप एक ले लीजिए बड़ी वाली सुई और इस तरह से देखिए इसमें छेद आपको बनाने हैं। ध्यान से बनाइएगा, आपकी अंगुली में लग ना जाए, तो वो भी आप पूरा ध्यान में इसको रख के काम करिएगा। यहाँ देखिए मैं इस तरह से छेद इस पर बना ली हूँ। बनाने के बाद देखिए हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हींग। तो यहाँ देखिए जो डली वाला जो हींग होता है, दो तरीके का हींग होता है, एक तो देखिए पिसा हुआ, एक होता है डली वाला। तो डली वाला जो हींग होता है इसका पावर बहुत ही तेज होता है। तो अब देखिए एक डली हम डाल देंगे इस पैकेट में और इसको अच्छे से बंद कर देना है। बंद करने के बाद चलिए इसका हम यूज़ कैसे करेंगे। तो हमारे जो अनाज होते हैं महीने भर का, दो महीने का स्टोर करके हम रखते हैं, तो गर्मियों में क्या है कीड़े लग जाते हैं अनाज में, जैसे कि चावल में, दालों में। तो आपको क्या करना है, ये पैकेट को डाल के इस तरह से रख देना है। आप देखोगे कि फ्रेंड्स आपका महीने भर तक, दो महीने तक आप इसको चला सकते हो, बिल्कुल भी इसमें कोई कीड़े वीड़े नहीं लगेंगे। तो आप इस तरह से इसका यूज़ कर सकते हो। आपको ये छोटा सा टिप कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ मैंने लिए हैं जुराब। तो देखिए अभी सर्दियाँ जा चुकी है और सर्दियाँ जाने के बाद बहुत से जुराब मेरे निकले हैं, कोई फटे हुए हैं, कहीं कि एक सॉक्स खो गया है तो कहीं एक पड़ा है। तो इस तरह के ये बचे हुए जो सॉक्स हैं इनका हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने इनको अच्छे से वॉश कर लिया है पहले तो देखिए। अब आपको करना क्या है कि एक यहाँ पर मैं जुराब यहाँ पे ले लेती हूँ। लेने के बाद आपको इसको अलग-अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हो और ये जो आइडिया है आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, इसलिए आपको वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो यहाँ मैंने एक जुराब लिया है और ऊपर के देखिए हमें इस तरह से पतले पतले इसको कट कर लेना है।
फ्रेंड्स, आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मुझे भी खुशी मिले कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। यहाँ देखिए मैंने एक ही जुराब के कितने सारे यहाँ पे कट कर लिए हैं। तो अब हम देखिए इसका यूज़ कैसे करेंगे। आप इसको अलग अलग तरीक़ों से यूज़ कर सकते हो। ऊपर वाला जो इलास्टिक है आप देखिए चोटी में डालने में, बालों में डालने में इसका यूज़ कर सकते हैं। और देखिए हम हमारे पास बहुत से चार्जर होते हैं, ईयरफोन होते हैं, तो उनको हम ऐसे ही इकट्ठा रख देते हैं तो ये एक तो बिखरे हुए लगते हैं, स्पेस ज़्यादा लगते हैं और घर भी क्या है ऑर्गेनाइज नहीं लगता है। तो आपको क्या करना है, इस तरह से इसको फोल्ड करना है और ये जो हमने कट किया है इसको आप देखिए इस तरह से लगा दीजिए। इससे आपके ईयरफोन चार्जर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे, लंबे टाइम तक चलेंगे। और देखिए हमारे पास जो पुराने जुराब है वो भी रीयूज़ हो जाएंगे और हमारा घर भी ऑर्गेनाइज लगेगा। तो बहुत ही यूज़फुल तरीका है। इस तरह से आप पुराने जुराब का भी यूज़ कर सकते हैं और अपने पूरे घर को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, वो भी एक रुपये बिना खर्च किए। तो है ना बहुत ही यूज़फुल। आपको ये आइडिया कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ मैंने लिया है एक प्लास्टिक का पुराना बोतल, तो इसको आपको देखिए ऊपर का पार्ट कट कर लेना है। यहाँ मेरे पास एक कटा हुआ पार्ट था, तो मैं अब देखिए क्या करूँगी, इसको थोड़ा और कट कर लूँगी। तो इनका हम यूज़ कैसे कर सकते हैं, तो देखिए हमारे किचन में बहुत से ऐसे सामान होते हैं जैसे कि दाल चावल, तो उनको रखने के लिए हमें कोई कंटेनर की ज़रूरत होती है। और अगर हमारे पास कंटेनर ना हो तो आप ये दो बोतल का ऊपर का पार्ट लगा लीजिए और इस तरह से देखिए एक कंटेनर की तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैं आपको बंद करके भी दिखा रही हूँ। और अब आपको दाल को अगर निकालना हो तो सीधा ही आप देखिए इस तरह से इसको ढक्कन को निकाल लीजिए और आसानी से दाल देखिए निकल जाती है। तो कितना बढ़िया तरीका है और ये वाला तरीका जो जेंट्स लोग अलग रहते हैं उनको ये बहुत ही काम आने वाला है। आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स आज की अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर।